एक औरत तब तक ही खुबसूरत लगती है जब तक वो हासिल नहीं हो जाती ये दुनिया का कड़वा सच है कि अगर औरत खुबसूरत हो और मर्द अमीर तो महबत होते देर नहीं लगती दुनिया सिर्फ उनके हाल पूछती है जिनके हाला ठीक हो और कुछ बातें तब तक समझ में नहीं आती जब तक वो खुद पर ना गुज़रें आज भी लोग अच्छी सोच को नहीं बलकि अच्छी सूरत को महत्व देते हैं कोई भी वास्तव में आपकी परवाह नहीं करता लोग आपके बारे में सिर्फ उत्सुकता रखते हैं जब आप सफल हो जाते हैं तो आप जूटे दोस्तों और सच्चे दुश्मनों से खुद को घेरा हुआ पाते हैं इस दुनिया में ऐसा कोई मुकाम या मन्जिल नहीं है जो इनसान की पहुँच से दूर हो बस कुछ लोग कोशिश नहीं करते दोस्तों जिन्देगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए उसे समझना पड़ता है सच बोलना तो दूर आजकल लोग सच सुनना भी पसंद नहीं करते हैं वक्त जैसा भी हो बदलता जरूर है इसलिए कोई यसी गलती ना करें जिससे बुरे वक्त में अच्छे लोग आपका सांथ छोड़ते हैं इंसान जिंदगी में गलतीयां करके उतना दुखी नहीं होता जितना वह बार बार उन गलतीयों के बारे में सोच कर दुखी होता है गलत फेहमियों के सिलसले आज इतने दिलचस्प हैं कि हर इट सोचती है कि दीवार मुझ पर डिकी है पहले उसने कहा कि दुनिया प्यार से चलती है फिर उसने कहा कि दुनिया दोस्ती से चलती है लेकिन जब मैंने सब आजमाया तो पाया कि दुनिया तो बस मतलब से चलती है कभी भी अपना दर्द सब को ना बताएं क्योंकि सब के घर में मरहम नहीं होता मगर नमक हर एक के घर में होता है लोग ना जाने किस तरह समालेंगे ये जिन्दगी के रिष्टे खुद की जरा सी जबान तो समाली नहीं जाती है दोस्तों जिसके पास उम्मीद है वह हार कर भी नहीं हारता ओमर जाया कर दी औरों के वजूद में नुक्स निकालते निकालते इतना खुद को तराशा होता तो आज फरिष्टा हो जाता सफलता हासिल करने के लिए आपको बहुत छोटे छोटे प्रयास करने होते हैं जिने ना कोई देखता है और ना कोई सराहता है दोस्तों दुनिया उकते हुए सूरज को सलाम करती है जब तक आप सफल नहीं है लोग आपके प्रयासों का केवल मजाग उड़ाएंगे तो कह दीजिए उन सब से कि चलता रहूंगा पत्पर चलने मैं माहिर बन जाऊंगा या तो मनजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफर बन जाऊंगा तो दुनिया की परवाह ना करते हुए अपने लक्ष की तरफ सकारात्मक सोच के साथ बढ़ते जाएए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मकूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक नई दिशा और अगर आप इस वीडियो में कही गई बातों से सहमत हैं तो इसको शेयर जरूर कीजेगा सुनते रहिए मन की आवाद